जय हिंद दोस्तों, स्वागत आप सभी का हमारे अपने यूट्यूब चैनल में। और आज हम बात करने वाले हैं SRT के चौथे सेट की। इससे पहले मैंने आपको तीन सेट करवा दिए हैं, जीडी के वीडियोस करवा दिए हैं, इंस्ट्रक्शंस करवा दिए हैं, वो नहीं देखे तो देख लीजिएगा। आज का जो हमारा जो टॉपिक है वो है SRT का, ठीक है। SRT का आपको पता है 45 क्वेश्चन आते हैं आपके phase 2 में, 30 मिनट का आपको टाइम दिया जाता है, जिनमें से 40 क्वेश्चन जो होते हैं वो तो आपके SRT के होते हैं, मतलब situation reaction test, और जो 5 क्वेश्चन होते हैं वो नॉर्मल रीजनिंग के होते हैं, मतलब एकदम नॉर्मल से होते हैं, बेसिक से। तो आज इसमें मैं रीजनिंग के थोड़े ज़्यादा क्वेश्चन लेके आया हूँ और आधे SRT के हैं आधे रीजनिंग के हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करना, और जिसने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि व्यूज़ तो आ रहे हैं लेकिन आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। पहला क्वेश्चन है, आप ट्रेन से परीक्षा देने जयपुर जा रहे हैं, बीच रास्ते आपको याद आया कि आप अपना पर्स घर पर ही भूल गए हैं, ठीक है, तो आप क्या करोगे? पहला ऑप्शन, बिना पैसे परीक्षा देने चले जाएंगे। ऑप्शन बी, फ़ोन करके घर वालों को पैसे भेजने की व्यवस्था करने को कहेंगे। एंड सी, अगले स्टेशन पर उतर जाएंगे। एंड डी, वापस घर लौट आएंगे। अब ऑप्शन डी कट जाएगा। क्यों कट जाएगा? क्योंकि वापस घर लौट आना कोई जो सॉल्यूशन नहीं हुआ, क्योंकि आपके पास पैसे नहीं है, तो वापस घर लौटोगे तो भी आपको पैसे की ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी, तो ऑप्शन डी कैंसिल हो जाएगा। और हम एग्जाम देने जा रहे हैं तो एग्जाम को कैंसिल नहीं कर सकते, ठीक है, तो ऑप्शन डी कट गया। सी, अगले स्टेशन पर उतर जाएंगे। अगले स्टेशन पर उतर के क्या करोगे? क्या वहाँ पर आपको पैसे मिलेंगे थोड़ी? तो सी भी कैंसिल हो जाएगा। अब बचा ए और बी। बिना पैसे परीक्षा देने चले जाएंगे, बिना पैसे आपको कोई ऑटो वाला बस वाला कोई नहीं लेके जाएगा, तो ऑप्शन ए भी कैंसिल हो गया। बचा ऑप्शन बी, फ़ोन करके घर वालों को पैसे भेजने की व्यवस्था करने को कहेंगे, कैसे भी फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे कुछ भी करने को उनको आप बोलोगे, तो ऑप्शन बी राइट इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप अपने दोस्तों के साथ बैठे हैं, उनमें से एक बहुत ही रोचक मजाक करता है। आपके दोस्तों में से एक है जो जोक सुनाता है, लेकिन आपने इसे पहले ही सुना है, तो आप क्या करेंगे? अब जो उसने जोक सुनाया, जो उसने मजाक किया, उसको आपने पहले ही सुन रखा है, तो आप क्या करोगे? ऑप्शन ए, चुप रहोगे। ऑप्शन बी, कहोगे कि ओह मुझे पता था यह एक ऐसा जोक है, कि मुझे पता था कि ऐसा जोक है। ऑप्शन सी, आप ऐसे खुश होंगे कि आपने पहली बार जोक सुना हो। एंड ऑप्शन डी, चारों ओर मुड़ेंगे और दृश्य देखेंगे। इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा इसका राइट आंसर सी, कि आप ऐसे खुश होंगे कि आपने पहली बार जोक सुना है। चुप रहने वाला ये ऑप्शन कट जाएगा और बी ऑप्शन भी कट जाएगा, क्योंकि किसी की इंसल्ट नहीं कर सकते। अगर आप ये लाइन बोलेंगे कि मुझे पता था ये जोक कैसा है, तो इससे अगला बंदा खुद की इंसल्ट फील करेगा कि मैंने तो इसको जोक सुना है और इसने ऐसा बोला है। और डी भी ऑप्शन नहीं होगा, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा। आप इस तरीके से खुश होंगे लाइक कि आपने वो जोक पहली बार सुना है। नेक्स्ट क्वेश्चन 33, अगर आप एक तेज़ गति ट्रक को देखते हैं, कोई ट्रक है जो तेज़ गति से जा रहा है जिसने एक महिला को कुचल दिया है, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे? ऑप्शन ए, ट्रक के नंबर नोट करेंगे। ऑप्शन बी, एक टैक्सी किराए पर लेंगे और ट्रक का पीछा करेंगे। ऑप्शन सी, ट्रक को रोकने के लिए ड्राइवर को कहेंगे। एंड ऑप्शन डी, महिला को प्राथमिक उपचार प्रदान करेंगे और दुर्घटना की रिपोर्ट निकटतम पुलिस स्टेशन को देंगे। यदि संभव हो तो उसे निकटतम अस्पताल ले जाएंगे। तो अभी इसमें आपको एक एक ऑप्शन काटते जाना है। सबसे पहले ट्रक को रोकने के लिए ड्राइवर को कहेंगे। ट्रक तेज़ गति से चल रहा है, वो महिला को कुचलते हुए चला गया, तो ऑप्शन सी आपका कैंसिल हो जाएगा कि ट्रक को रोकने के लिए ड्राइवर को कहेंगे। बी, एक टैक्सी किराए पर लेंगे और ट्रक का पीछा करेंगे। बी भी कैंसिल हो जाएगा। क्यों कैंसिल हो गया? क्योंकि उसने एक महिला को टक्कर मारी है और आप उस महिला को छोड़ के उस ट्रक वाले के पीछे जा रहे हो, तो ऑप्शन बी भी गलत हो जाएगा। अब ए और डी में से आप कौन सा भी कर सकते हो, ट्रक के नंबर नोट कर सकते हो या डी, डी ऑप्शन भी कर सकते हो। आने तो ये ऑप्शन दोनों एक साथ चाहिए थे, लेकिन अलग अलग आ गए और इस टाइप से ही जब आपकी क्वेश्चन आए तो आपको जो राइट आंसर है वो डी ही करना होगा कि महिला को प्राथमिक उपचार प्रदान करेंगे और दुर्घटना की रिपोर्ट निकटतम उसमें पुलिस स्टेशन को देंगे, यदि संभव हो तो उसे निकटतम अस्पताल ले जाएंगे। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 34, आपको फुटपाथ पर दो हज़ार रुपये के नोट्स मिले तो आप क्या करोगे? अब यहाँ पर दिए हुए नहीं है कि एक नोट मिला कि दो मिला या पचास मिले, ठीक है। आप फुटपाथ पर जा रहे हैं और आपको दो हज़ार रुपये के नोट्स मिले तो आप क्या करोगे? ऑप्शन ए, निकटतम पुलिस स्टेशन में धन जमा कराएंगे। ऑप्शन बी, इसे खुद की जेब में रखने का फैसला करेंगे। सी, इसे यहीं छोड़ देंगे जहां ये पड़ा है। ऑप्शन डी, इसे भिखारी को दे देंगे। अब ये पूरा टोटली आप पर डिपेंड करता है कि आप क्या करेंगे। अगर आपके पास मतलब आपको पैसे की ज़रूरत है तो आप अपनी जेब में रख सकते हैं। अगर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में नोट है तो आप उसको पुलिस स्टेशन में दे सकते हैं। अब एक नोट होगा तो उसको लेके पुलिस स्टेशन थोड़ी जाएंगे कि मेरे को दो हज़ार रुपये मिला देखो। और सी, इसे वही छोड़ देंगे, ये तो ऑप्शन होगा ही नहीं, ऐसा तो कोई नहीं करेगा कि रुपये पड़ा, रुपये पैसे पड़े हैं और वहीं पे छोड़ देंगे। दस रुपये का नोट होगा तो भी नहीं छोड़ेंगे। ऑप्शन डी, इसे भिखारी को दे देंगे। अब इन तीन ऑप्शन में से आप कौन सा करेंगे वो आपको कमेंट में लिखना है। कमेंट जरूर किया कीजिए, ठीक है। कमेंट में कोई कंजूसी मत करिएगा। अब है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, आपको फील्ड में गश्त ड्यूटी पर जाना है और आपके ड्राइवर को तेज़ बुखार है तो आप क्या करेंगे? ठीक है, आप ऑफिसर वगैरह कोई भी है लेकिन आपका जो ड्राइवर है उसको तेज़ बुखार आ गया और आपको गश्त ड्यूटी पर जाना ज़रूरी है, तो इस कंडीशन में आप क्या करेंगे? ऑप्शन ए, आप अपने ड्राइवर को जाने के लिए तुरंत आदेश देंगे। ऑप्शन बी, दूसरा ड्राइवर बुलाकर ड्यूटी जाएंगे। एंड ऑप्शन सी, अपने ड्राइवर को दवाई दिलाकर स्वयं गाड़ी चलाकर ले जाएंगे। ऑप्शन डी, ड्राइवर की शिकायत उच्च अधिकारी से करेंगे।
अभी इसमें देखिए ऑप्शन ए कट जाएगा, आप अपने ड्राइवर को जाने के लिए तुरंत आदेश देंगे क्योंकि उसको तेज बुखार है, आप ऐसा नहीं कर सकते, तो option A cancel. D, driver की शिकायत उच्च अधिकारी से करेंगे। अब इसमें शिकायत कैसी करनी, क्योंकि उसको बुखार है, वो कोई गलती नहीं कर रहा है, तो ऑप्शन डी भी कैंसिल हो गया। अब बचा ऑप्शन बी और सी, दूसरा ड्राइवर बुलाकर ड्यूटी ले जाएंगे, एंड ऑप्शन सी, अपने ड्राइवर को दवाई दिलाकर स्वयं गाड़ी चलाकर ले जाएंगे। अब ऑप्शन बी और सी में से आपको चुनना है। तो अगर आपको खुद को गाड़ी चलानी आती है तो दूसरे ड्राइवर को बुलाने की ज़रूरत नहीं है और आप इसमें सी ऑप्शन कर देंगे। अगर चाहे तो बी भी कर सकते हैं और सी भी कर सकते हैं, क्योंकि इसमें कहीं पे क्वेश्चन में ये मेंशन नहीं किया गया कि आपको गाड़ी चलानी आती है या नहीं आती है। तो ये आप इन बी और सी में से कौन सा भी आंसर कर सकते हैं, लेकिन जो ज़्यादा सही आंसर होगा वो सी होगा, क्योंकि आप अपने ड्राइवर को दवाई भी दिला रहे हैं। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा कि अपने ड्राइवर को दवाई दिलाकर स्वयं गाड़ी चलाकर ले जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन 36 की अगर मैं बात करूं, ये आपका रीजनिंग का क्वेश्चन, ये आपका रीजनिंग का क्वेश्चन कि यदि मैं अपीयर को, अपीयर का जो कोड है वो है P A E P R A, तो आपको बताना है जो प्रोविडेंस है इसका कोड क्या होगा। ठीक है, रीजनिंग का इजी सा क्वेश्चन है, आराम से अगर आपने क्वेश्चन देख लिया है तो इसका जो आंसर है वो आपको कमेंट में लिखना है कि इसका आंसर कौन सा होगा, ए बी सी डी में से इसका आंसर जो भी राइट हो वो आपको कमेंट में लिखना है। इस टाइप के रीजनिंग के क्वेश्चन आएंगे आपके एकदम ईजी से। अपीयर का ये कोड है तो आपको प्रोविडेंस का कोड बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं जो कि हमारा है 37। आप किसी पंक्ति में आगे और पीछे दोनों तरफ से 7 नंबर पर हैं, कि कोई लाइन बनी हुई है उसमें अगर मैं आगे से काउंट करूं तो भी आप 7 नंबर पे हैं और पीछे से काउंट करूं तो भी आप 7 नंबर पे हैं, मतलब आप लाइन के बीच में हैं, तो पंक्ति में कुल कितने व्यक्ति हैं। इस टाइप का जब भी क्वेश्चन आए कि आगे और पीछे से दोनों तरफ से गिनने पर आप सेम ही जगह हो, कि आगे से गिने तो भी साथ पे, पीछे से गिने तो भी साथ में, तो उसमें फॉर्मूला लगता है टू एन माइनस वन का। इसमें आप एन कौन सा काम में लोगे, एन ये जो सेवन है वो टू इंटू एन, दो गुणा सात कितना हो जाएगा चौदह माइनस एक, जो आंसर बच जाएगा तेरह। इसको फॉर्मूले से कर सकते हो या आप ऐसे भी सॉल्व कर सकते हो। आप आगे से सात नंबर पर हो, मतलब आपकी आगे यहाँ पे छः लोग हैं, यहाँ पर भी छः लोग हैं, तो छः छः बारह और एक आप तेरह हो जाएगा। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन, ये थोड़ा सा मैं आपको पूछना चाहता हूँ कि जब मैं तेरह वो चौदह और पंद्रह को कोई वीडियो नहीं डाल पाऊँगा क्योंकि कोई ज़रूरी काम है, तो अगर आप लोग चाहो तो मैं पंद्रह सितंबर को लाइव ज़रूर आ सकता हूँ। आप अगर जीडी के रिगार्डिंग कुछ भी पूछना चाहो, phase one, phase two, phase three के रिगार्डिंग कुछ भी आपका कोई भी डाउट हो तो वो आप पूछ सकते हो। अगर आप चाहते हो कि मैं लाइव आऊँ तो आपको कमेंट में लिखना है यस लाइव, ओनली यस लिखोगे तो भी चल जाएगा, और अगर ना आऊँ तो आप प्लीज़ नो भी लिख दीजिएगा ताकि मैं मेरे को कोई प्रॉब्लम ना हो, मैं लाइव आ जाऊँ और आप लोग लाइव वो सेशन ना अटेंड करें तो फिर वो भी मेरे लिए प्रॉब्लम हो जाएगी। तो पंद्रह सितंबर को मैं वन से डेढ़ आवर आपके लिए निकाल सकता हूँ, अगर आप लोग बोलो तो लाइव आ सकता हूँ। लेकिन अगर लाइव का मना करते हो आप लोग तो फिर चौदह और पंद्रह को क्लास नहीं ले पाऊँगा, मैं कोई भी वीडियो नहीं डाल पाऊँगा। और सोलह को भी फिफ्टी फिफ्टी चांसेस हैं कि सोलह को भी वीडियो डाल दूँ या नहीं डाल पाऊँ, तो ये आप लोग देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये मत सोचना कि ये क्वेश्चन उसमें ऐड हो गया है, एक क्वेश्चन एक्स्ट्रा करवाया है मैंने, इसको तो ऐसे ही बीच में डाला है ताकि याद रह जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपने पाया कि व्यक्ति जिसे आप अपना दोस्त कहते हैं वह आपको चीट कर रहा है, आपको धोखा दे रहा है, तो आप क्या करोगे? ऑप्शन ए, उससे रिश्ता तोड़ लेंगे। ऑप्शन बी, उसके साथ जैसे को तैसा करके दिखाएंगे। एंड ऑप्शन सी, उसकी गलती महसूस करवाएंगे। ऑप्शन डी, अन्य दोस्तों के बारे में बताएंगे। अब इसमें से आप कुछ भी कर सकते हो, उससे रिश्ता भी तोड़ सकते हो। अगर मुझे पूछा जाए कि इसका आंसर कौन सा करेंगे तो मैं ऑप्शन ए ही करूंगा, क्योंकि कोई व्यक्ति आपको चीट कर रहा है तो उसे समझाने से या कुछ करने से कोई फ़ायदे वाली बात नहीं है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है आप उसको समझाएंगे वो आगे ऐसा नहीं करेगा। इस चीज़ की कोई गारंटी नहीं कि वो दोबारा ऐसा नहीं करेगा, क्योंकि चीटर और सांप किसी के भी नहीं हो सकते, वो आपके कभी फ्रेंड हो ही नहीं सकते। तो मेरे अकॉर्डिंग इसमें आंसर ए होगा, लेकिन जो राइट आंसर इसका आपको करना है जीडी में वो होगा इसका राइट आंसर सी, कि उसे उसकी गलती महसूस करवाएंगे। अन्य दोस्तों को इसके बारे में बताएंगे, ऑप्शन नहीं करना है, क्योंकि दूसरे दोस्त आप पर विश्वास करें या नहीं करें, उसके साथ जैसे को तैसा करके दिखाएंगे। अगर ऐसा किया तो उसमें और आप में फ़र्क क्या रह जाएगा। तो बी और डी नहीं होंगे, ए और सी में से आपको करना है। चाहे तो आप उससे रिश्ता तोड़ सकते हैं और चाहे तो सी कर सकते हैं, ठीक है। जो इसका जो राइट आंसर होगा, एकदम एग्जैक्ट जो आंसर होगा वो सी होगा, कि उसे उसकी गलती का महसूस करवाएंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी नंबर, चालीसवां क्वेश्चन, आपकी नौकरानी ने उसकी बेटी की शादी में आमंत्रित किया है आपको, तो आप क्या करेंगे? ठीक है, अब चारों ऑप्शन ध्यान से पढ़ लीजिए। पूरी तरीके से अनदेखा कर देंगे क्योंकि वो आपकी नौकरानी है। ऑप्शन बी, शादी में जाएंगे। ऑप्शन सी, उसकी बेटी के लिए गिफ्ट खरीदेंगे और उसकी सहायता करेंगे। एंड ऑप्शन डी, उसे बधाई देंगे और कोई बहाना बनाकर शादी में जाना टाल देंगे। तो ऑप्शन ए तो कट जाएगा कि पूरी तरीके से अनदेखा कर देंगे क्योंकि वो आपकी नौकरानी है, ये कोई ऑप्शन नहीं हुआ, आपके लिए सभी इक्वल है। अब उसकी फाइनेंशियल कंडीशन थोड़ी ख़राब है इसलिए वो आपकी नौकरानी है, तो ये तो ऑप्शन नहीं होगा। बी ऑप्शन शादी में जाएंगे, ये भी राइट है। सी ऑप्शन उसकी बेटी के लिए गिफ्ट खरीदेंगे और उसकी सहायता करेंगे, ये भी राइट है। डी ऑप्शन उसे बधाई देंगे और कोई बहाना बनाकर कोई बहाना बनाकर शादी में जाना टालेंगे, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। ठीक है, बहाना बनाने की कोई ज़रूरी नहीं है। अब ऑप्शन बी और सी में से आप कौन सा भी कर सकते हो। उसकी बेटी के लिए गिफ्ट खरीदेंगे, शादी में जाएंगे तो ये तो नॉर्मल सा हो गया। <clears throat> सी थोड़ा सा अच्छा ऑप्शन है कि उसकी बेटी के लिए गिफ्ट खरीदेंगे और उसकी सहायता करेंगे, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। बी भी कर सकते हो, लेकिन जो एग्जैक्ट आंसर है, राइट आंसर, वो सी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन 41, आपने कुछ बेहुदा गलतियां की जिनके बारे में आपको बताया जाता है, मतलब आपने कभी किसी टाइम पे गलतियां कर दी फ्रेंड के साथ या किसी के भी साथ आपने बेहुदा गलतियां की जिसके बारे में आपको बाद में बताया गया कि उस टाइम आपने गलती की थी लेकिन आपने हो सकता है ध्यान ना दिया हो, तो उस कंडीशन में आप क्या करेंगे? हंस के अनसुना कर देंगे कि कोई नहीं, जाने दे, हो गई सो हो गई। ऑप्शन बी, गुस्सा हो जाएंगे कि मेरे को तूने क्यों बताया भाई, उस पर गुस्सा हो जाएंगे। ऑप्शन सी, शर्मिंदगी शर्मिंदगी महसूस करेंगे एंड ऑप्शन डी, धन्य महसूस करेंगे। ऐसा तो कोई व्यक्ति पूरी दुनिया में नहीं होगा कि जिसको गलती बताई जाए और वो धन्य महसूस करे, तो ऑप्शन डी को आप काट सकते हैं। हंस के अनसुना कर देंगे ऐसा भी नहीं करना है क्योंकि आपने गलती की है तो उसको अनसुना नहीं कर सकती। ऑप्शन बी, गुस्सा हो जाएंगे, ये ऑप्शन भी कट जाएगा। जो राइट आंसर होगा वो आपका सी होगा कि शर्मिंदगी महसूस करेंगे और आगे ऐसा ना करने का वचन लेंगे कि आगे ऐसी गलतियां नहीं करूंगा। तो ये आज का जो हमारा पूरा वीडियो हो गया, इसमें मैंने आपको 10 क्वेश्चन करवा दिए हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करना। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना और वो लाइव वाले का आंसर ज़रूर देना। जो मैंने 2-3 क्वेश्चन छोड़े हैं उसके भी आंसर कमेंट बॉक्स में देने हैं, ऐसे नहीं कि ऐसे ही कर लिए। कमेंट बॉक्स में दोगे तो मुझे भी पता चलेगा कि हाँ आप वीडियो को ध्यान से देख रहे हो। और लाइव वाले का ज़रूर कमेंट में आंसर देना। Okay, thank you for watching this video.